तो भाई लोग, सबसे अच्छी शिपिंग कंपनी कौन सी है, ये सवाल बहुत बार पूछते हैं, बार बार पूछते हैं। पहले भी वीडियो बना चुका हूँ, बट मुझे लगता है अभी नए नए कैंडिडेट आगे, पुराना वीडियो तो किसी को देखने का टाइम है नहीं, तो फिर से बताते हैं। तो बेस्ट कंपनी कुछ नहीं होती, ये सवाल ही गलत है। You know best company depend करेगी कि आपको क्या चाहिए। आपको चाहिए क्विक प्रमोशन चाहिए, आपको अच्छी फैसिलिटीज चाहिए शिप पे, या फिर आपको अच्छी सैलरी, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाने हैं। And more than shipping company, पैसे वाली बात और वो तो उस पर आ जाएगी कि मतलब कौन से टाइप का शिप अच्छा है। You know जैसे कि गैस कैरियर्स पे सबसे अच्छी सैलरी मिलती है, फिर टैंकर्स पे मिलती है, फिर बल्क कैरियर एंड अपना कंटेनर हो गया। सो ये मोटा मोटा अपना मेन जहाज हो गया। तो भाई Best shipping company का ऐसा कुछ नहीं है। अभी कुछ कंपनीज के एग्जांपल देते हैं, जैसे कि मर्क्स कंपनी हो गई अपनी, टीके कंपनी हो गई, या फिर कुछ कंपनीज जैसे कि स्टेना हो गई। अब इन सब कंपनी में क्या है कि यार बहुत अच्छी कंपनी है, इंटरनेट फैसिलिटी अच्छी है, आपके टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट बड़े अच्छे हैं, सब कुछ आपके फेवर में है, आपको सैलरी बड़ी अच्छी मिलेगी, मगर प्रमोशन बहुत स्लो होगा। उसका रीज़न ये कि क्योंकि अच्छी कंपनी है तो लोग छोड़ के जाते नहीं है, लोग लंबा लंबा उसी कंपनी में रहते हैं, तो उन कंपनीज में ओपनिंग कम आती है। ओपनिंग कब आएगी यार, जब अगर आप थर्ड इंजीनियर हो, कंपनी को और सेकंड इंजीनियर की जरूरत है, तो आपको थर्ड इंजीनियर से सेकंड इंजीनियर बनाएगी ना। अगर उसके पास ऑलरेडी काफ़ी सेकंड इंजीनियर हैं जो लंबे समय से उनके साथ सेलिंग कर रहे हैं और वो इधर उधर छोड़ के नहीं जा रहे, तो वैकेंसीज इन कंपनी में बनेगी ही नहीं। वैकेंसी नहीं बनेगी जल्दी, तो जल्दी आपका प्रमोशन नहीं होगा। अब दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, कोई इंडियन कंपनी का ले लो आप, जैसे कि सेवन आइलैंड या फिर अपना जेस्को। अब इन सब कंपनी में क्या है कि प्रमोशन फास्ट है, क्योंकि कोई टिकता नहीं इन कंपनी सब। मैं खुद जेस्को में एक कॉन्ट्रैक्ट मैंने मार के फिर you know चला गया था, प्रमोशन के लिए गया। खैर अभी चेंज हो गया है स्टैंडर्ड, अभी even company like this you know senior officers के लिए तो चेंज हो गया, सैलरी वगैरह काफ़ी अच्छी हो गई है। लेकिन मान लीजिए आप स्टार्ट करते हो थर्ड ऑफिसर से, तो यार उस इनको नहीं मिलेगा कोई थर्ड ऑफिसर, कोई सेकंड ऑफिसर नहीं मिलेगा। मे बी you know जिस पोर्ट में आपने ज्वाइन किया था थर्ड ऑफिसर, आप सेकंड ऑफिसर बन जाओगे। मतलब पहले तो ऐसा होता था, अब ऐसा तो नहीं होगा, बट एटलीस्ट एक दो कॉन्ट्रैक्ट में you know आप सेकंड ऑफिसर बन जाओगे, क्योंकि इन कंपनी में लोग टिकते नहीं है, लोग प्रमोशन लेके फॉरेन कंपनी में चले जाते हैं। तो यहाँ पे वैकेंसी बनती है, यहाँ पे ज़्यादा वैकेंसी बनती है, तो यहाँ पे आपका जल्दी प्रमोशन का चांस ज़्यादा है। मगर अगर आप सैलरी की बात करोगे या कंपेयर करोगे किसी फॉरेन गोइंग कंपनी से, जैसे कि मैंने पहले एग्जाम्पल लिया, मर्क्स हो गई, टीके हो गई, स्टेना हो गई, तो यहाँ पे उतनी सैलरी आपको नहीं मिलेगी। लॉन्ग रन पे कैलकुलेट करोगे कि यहाँ पे आपको प्रमोशन जल्दी हो रहा है तो आपकी सैलरी जल्दी, जैसे कि एक एग्जाम्पल लेते हैं, चलो यहाँ पे आपने चार शिप करे, जैसे मर्क्स में आपने चार शिप करे थर्ड ऑफिसर, फिर आपने चार शिप करे as a second officer, third officer second officer में तो सैलरी का ज़्यादा फर्क है नहीं, लेकिन चीफ ऑफिसर, फिर अगर आप यहाँ पे मर्क्स में आपको चीफ ऑफिसर बनने में बहुत लेट होती है तो आपकी जो सैलरी है सेकंड ऑफिसर से चीफ ऑफिसर तक डबल हो जाती है, तो वो प्रोसेस बहुत लेट होगा। हालांकि वो प्रोसेस एक इंडियन कंपनी में या जो कंपनी you know इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है compare to facilities and all this things, तो यहाँ पे आप जल्दी बनोगे। मे बी यहाँ पे आप दो तीन शिप थर्ड मेट, दो शिप सेकंड मेट और पांच शिप के बाद आप चीफ मेट बन जाओगे। तो आपकी सैलरी सेकंड मेट से चीफ मेट में डबल हो गई और ये काम आपका जल्दी हुआ। तो आप एक पूरे करियर में देखोगे ना तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। बस फ़र्क क्या पड़ता है कि आप अपना प्रायोरिटी बना लो कि हमें क्या चाहिए। मुझे चाहिए क्विक प्रमोशन। मैं तो भाई क्विक प्रमोशन के पीछे पागल था और मुझे लगता है सबको इसी के पीछे पागल रहना चाहिए। काम से मत डरो, शिप से मत डरो, पुराना जहाज है, नया जहाज है, स्क्रैप है, ये प्रॉब्लम वो प्रॉब्लम, कुछ नहीं यार। जब दरिया में हो, फैमिली से दूर हो, तो जल्दी जल्दी प्रमोशन लो और जैसे जैसे जल्दी जल्दी हाई रैंक में जाओगे सैलरी ऑटोमेटिकली आपकी ज़्यादा होती जाएगी। तो मेरा सजेशन ये है कि एकदम टॉप क्लास कंपनी में भी मत जाओ और एकदम लो क्लास कंपनी में मत जाओ, क्योंकि टॉप क्लास कंपनी में तो आपको बता दिया मैंने प्रमोशन स्लो है। अब एकदम लो क्लास कंपनी में जाओगे तो यार डेंजरस हो जाता है। कई बार हाई रिस्क एरिया में आप जाओगे, बोलेंगे बिना आर्म गार्ड्स के चले जाओ, तो वो रिस्क है you know. और कंपनी ख़राब होगी, फैसिलिटी सेफ्टी के स्टैंडर्ड्स इतने बुरे होंगे उसमें, जहाज़ में सेफ्टी के इक्विपमेंट्स का स्टैंडर्ड ख़राब होगा, तो आपके लिए रिस्क है। सेफ्टी कल्चर नहीं होगा उस कंपनी में या उस जहाज़ पे, तो आप एक बहुत ज़्यादा रिस्की एनवायरनमेंट में काम करोगे। तो मेरे ख्याल से तो यार आपको एक medium company like you know management companies, हमारी स्कॉर्पियो मैनेजमेंट <laughs> स्कॉर्पियो बोल रहा हूँ, अब नाम लेना देखो इतना अच्छी बात तो है नहीं, मैनेजमेंट कंपनीज ज्वाइन करो जहाँ की you know balance हो, फैसिलिटी भी हो, सेफ्टी भी हो और प्रमोशन भी जल्दी हो। तो ऐसी कंपनी मेरे ख्याल से तो बेस्ट होती है। और जब आप यार कैडेटशिप से स्टार्ट कर रहे हो तो जो कंपनी मिल रही है, अगर ठीक ठाक कंपनी है, जॉब शिप्स डॉट कॉम पे लिस्टेड है, आर पी एस एल है, आपने उसके बारे में रिसर्च किया है, तो यार आंख बंद करके ज्वाइन कर लो। टाइप ऑफ शिप ये सब भी मत देखो, क्योंकि आपको शिप मिल रहा है इसमें आप खुश रहो। काफ़ी कैंडिडेट्स को बहुत वेट करना पड़ रहा है और शिप भी नहीं मिल रहा है, तो अगर आपको <laughs> मिल रहा है तो be happy about it and don't worry. अगर शिप टाइप भी पसंद नहीं है तो आप चेंज कर सकते हो। मेरा सजेशन यही है कि जूनियर रैंक में जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी अपना शिप टाइप चेंज कर लो। और ऐसे वीडियो मैं अभी आपके लिए लाते ही रहूँगा, कुछ कुछ इन्फॉर्मेटिव, कुछ कुछ व्लॉग टाइप। और आप सबको पता है अगर ज्वाइन करना है तो LifeXCareer, Lifex merchant navy YouTube पे और LifeXCareers Instagram पे फॉलो करिए, डिस्क्रिप्शन में भी डाले हुए हैं। तो आपका काम बहुत इजी, सही रास्ते से जाओ यार, इधर उधर मत जाओ, एजेंट के पास मत जाओ, पैसे मत बर्बाद करो। पैसे तो चलो बर्बाद हो गए तो हो गए, टाइम मत बर्बाद करो, क्योंकि आपकी उम्र जब है नाइनटीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन, तो यार आपकी एज की जो वैल्यू है ना, क्या बताओ कितनी ज़्यादा वैल्यू है। चलो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक मारो, ठोको, फोड़ डालो और स्टे फिट। जय हिंद। I will see you on the next one.